जब भी आप किसी भी तरह का कोई व्यापार शुरू करने की सोचते हैं तो सबसे पहले आपके दिमाग में जो सवाल आता है कि इस बिज़नेस को रजिस्टर कैसे किया जाए, क्या कोई कंपनी बना ली जाए या कोई पार्टनरशिप फर्म रजिस्टर कर ली जाए, या फिर सबसे पुराना, सबसे सस्ता और सबसे सुगम जो तरीका है कि proprietorship बना करके शुरुआत कर ली जाए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Sole Proprietorship के बारे में ही बात करने वाले हैं। Sole Proprietorship क्या होती है, इसके advantages क्या हैं, इसके disadvantages क्या हैं, इसमें टैक्स रेट्स वगैरह किस हिसाब से लगता है, उन सब चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। नमस्कार, मैं प्रशांत कुमार हूं और मैं pratham legal के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपको यह वीडियो अच्छी लग रही है तो कृपया लाइक इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ, परिवार के साथ इसको शेयर कीजिए। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं, Sole Proprietorship के बारे में जानते हैं। Sole Proprietorship एक व्यक्ति का व्यापार है, यह कोई कंपनी नहीं है जिसमें कि कई सारे लोग शेयर होल्डर होंगे या कई सारे लोग डायरेक्टर होंगे। यह कोई पार्टनरशिप फर्म भी नहीं है जिसमें कई सारे पार्टनर्स होंगे। यह एक ही व्यक्ति का व्यापार है, एक ही व्यक्ति उसका मालिक है, एक ही व्यक्ति उसके लाभ और हानि के लिए जिम्मेवार है। कंपनियों में कंपनी को और उसके जो मालिक और डायरेक्टर्स होते हैं उनको कानूनी रूप से अलग-अलग व्यक्ति समझा जाता है, लेकिन Sole Proprietorship में ऐसा कुछ भी नहीं है। कानून की दृष्टि से Sole Proprietorship और उसका जो मालिक है दोनों एक ही व्यक्ति है, और Sole Proprietorship अगर किसी चीज़ के लिए जिम्मेदार है तो डायरेक्टली उस Sole Proprietorship का जो मालिक है वही उस सारी गतिविधियों के लिए जिम्मेदार है। तो मोटी-मोटी बात यह है कि Sole Proprietorship जनरली इस देश में सबसे प्रचलित तरीका है बिजनेस को स्टार्ट करने का। कम और छोटी पूंजी के साथ लोग इसको शुरू करते हैं और जितने भी छोटे और मध्यम आकार के व्यापार हैं शुरू-शुरू में Sole Proprietorship में ही शुरू होते हैं। अब जब Sole Proprietorship क्या होती है इसके बारे में हम लोगों ने जान लिया है, तो अब जानते हैं कि इसके लाभ क्या हैं। देखिए, सबसे बड़ा जो Sole Proprietorship का लाभ है वह है कि आप इस बिज़नेस में जो भी लाभ होगा उसके लिए आप अकेले ही आप उसके हकदार हैं। आपका कोई पार्टनर नहीं है, आपका कोई शेयर होल्डर नहीं है, आपके साथ कोई डायरेक्टर नहीं है। तो जो भी लाभ होना है वो शुद्ध रूप से आपको मिलना है, आपके लाभ को कोई दूसरा व्यक्ति नहीं आ रहा है आपके साथ शेयर करने के लिए। दूसरा जो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है कि Sole Proprietorship में अपने बिजनेस के लिए आप अकेले जिम्मेवार होते हैं, आपका पूर्ण नियंत्रण रहता है, आपको किसी से किसी भी तरह की कोई अनुमति लेने की ज़रूरत नहीं है, किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका व्यापार है, आपकी पूंजी है, किसी दूसरे व्यक्ति ने इसमें आपके साथ पार्टनरशिप नहीं की है, कोई दूसरा व्यक्ति इसमें आपके साथ शेयर होल्डर नहीं है, कोई दूसरा व्यक्ति इस बिजनेस को मैनेज करने के लिए, इसका मैनेजमेंट देखने के लिए डायरेक्टर नहीं है। तो जो कुछ भी होता है, चाहे वह निर्णय अच्छे के लिए हो या चाहे वह निर्णय किसी बुरी चीज़ों के लिए हो, आप उसको करने के लिए, उसको लेने के लिए अकेले ही जिम्मेवार हैं और आपका पूर्ण नियंत्रण रहता है। तो यह तो दो इसके बड़े-बड़े फ़ायदे हैं। तीसरा फ़ायदा भी मैं आप लोगों को बता देता हूं कि सोल प्रॉपराइटरशिप में गोपनीयता का बहुत ख्याल रखा गया है। आप इसमें मिनिमम कानूनी प्रक्रियाओं का पालन करते हैं। आपको साल में केवल एक इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना रहता है। इसके उलट अगर आप कंपनियों की बात करेंगे या एलएलपी की बात करेंगे तो इनकम टैक्स रिटर्न के अलावा आपको अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स को ऑडिट कराना है चार्टर्ड अकाउंटेंट से, उसके बाद रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के यहाँ अपने बैलेंस शीट को, अपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को हर साल फाइल करना है। लेकिन सोल प्रॉपराइटरशिप में ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट से अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स का ऑडिट नहीं कराना है एक टर्नओवर की लिमिट तक। जैसे ही आप उस टर्नओवर की लिमिट को क्रॉस कर जाते हैं तब आपको टैक्स ऑडिट वगैरह कराना पड़ेगा, लेकिन जब तक आप उस टर्नओवर के लिमिट तक नहीं पहुंचते हैं तब तक आपको किसी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट से अपने खातों की जांच नहीं करवानी है, कोई ऑडिट रिपोर्ट नहीं लेना है। दूसरा, आपको केवल और केवल एक इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करना है। आपको रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज और रजिस्ट्रार ऑफ एलएलपी के यहाँ या किसी भी दूसरी जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है उसके यहाँ आपको कोई भी अपना बैलेंस शीट, अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट या अपने खातों के बारे में, अपने बिजनेस के बारे में कोई भी जानकारी उनके साथ साझा नहीं करनी है। इसका एक सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है कि आपके बिजनेस के बारे में जो गोपनीय जानकारी है, जो कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है कि आपका टर्नओवर क्या था, आपके, आपके पास असेट्स कितने हैं, आपकी लायबिलिटीज़ कितनी है, आपके बिजनेस में और जो आपकी फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, वो सब जानकारी केवल और केवल आप तक ही सीमित रहती है और आप जिसके साथ साझा करते हैं उस तक ही पहुंचती है। अननेसेसरली किसी तीसरे व्यक्ति के पास या संस्था के पास वो जानकारियाँ नहीं पहुंचती हैं। अच्छा, इनकम टैक्स रिटर्न के अलावा अगर आपका टर्नओवर 20 लाख या 40 लाख रुपए तक पहुंचता है तो फिर आपको जीएसटी का रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा और फिर आपको जीएसटी का मंथली या क्वार्टरली और साथ ही साथ उसका एक एनुअल रिटर्न आपको हर साल फाइल करना पड़ेगा। लेकिन वह आपके बिजनेस में टर्नओवर पे डिपेंड करता है। इनिशियली अगर आप टर्नओवर नहीं पहुंच पाते हैं वहां तक तो आपको जीएसटी की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो उसका रिटर्न भी आपको नहीं फाइल करना पड़ता है।
इन चीज़ों के अलावा proprietorship में आपको जो रेगुलेटर्स का इंटरफेरेंस है वो बिल्कुल मिनिमम है। आपको जैसे अगर आप कंपनीज वगैरह बनाते हैं, एलएलपी वगैरह बनाते हैं, तो कई सारी उसमें जो इवेंट्स होते हैं, जैसे आपको नए डायरेक्टर्स लेकर के आने हैं, शेयर होल्डर्स लेकर के आने हैं, आपको एक तय सीमा से अधिक बैंक लोन लेना है तो आपको शेयर होल्डर्स का अप्रूवल चाहिए, आपको रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के यहाँ अगर आपको मान लीजिए अपना ऑफिस शिफ्ट करना है यहाँ से वहाँ, तो आपको आरओसी को इंटीमेट करना है, आपको अगर अपने डायरेक्टर्स वगैरह बदलने हैं या कुछ भी अगर करना है तो आपको ना आरओसी को या जो दूसरी नियामक एजेंसीज हैं उनको आपको सूचित करना है, आपको उनका कई बार उनसे अप्रूवल भी लेना है। लेकिन proprietorship में ऐसा कुछ भी नहीं है, आप अपने बिजनेस को जैसे मर्जी वैसे चलाएं, दूसरी कोई भी रेगुलेटरी एजेंसीज आपसे कभी यह पूछने नहीं आती हैं कि आपने भैया ऐसा क्यों कर लिया। ये तो सारे इनके फ़ायदे हैं, लेकिन आप जानते हैं कि दुनिया का एक नियम है कि अगर कुछ फ़ायदा है तो वहाँ साथ-साथ कुछ न कुछ नुकसान भी है। तो ठीक उसी तरीके से अगर proprietorship फर्म में बिज़नेस करने के अगर कुछ फ़ायदे हैं तो यह फ़ायदा कुछ न कुछ नुकसान भी अपने साथ लेकर के आता है। अब नुकसान के बारे में बात करते हैं। इसका सबसे बड़ा जो नुकसान ये है कि आपके बिज़नेस में क्योंकि कोई पार्टनर नहीं है, कोई आपका शेयर होल्डर नहीं है, तो पूंजी की उपलब्धता कम हो जाती है। आप अकेले जिम्मेवार होते हैं इस बिज़नेस में, इस फर्म में अपनी पूंजी लगाने के लिए। कई बार आप अपनी बचत या फिर दोस्तों और बैंकों से उधार लेकर के आप इसको शुरू करते हैं, लेकिन बिज़नेस के बढ़ाने के लिए, उसका विस्तार करने के लिए एक आदमी की पूंजी को कभी भी पर्याप्त नहीं समझा गया है। तो इसमें पूंजी की उपलब्धता अगर आप तुलना करेंगे बाकी बिजनेसेस के जो प्रकार हैं पार्टनरशिप फर्म्स या कंपनीज वगैरह में, तो पार्टनरशिप की बात करेंगे तो वहाँ दो पार्टनर्स होते हैं, दो से ज़्यादा पार्टनर्स होते हैं, तो सब लोग इकट्ठा करके पूंजी लेकर के आते हैं। उसी तरीके से कंपनी में कई सारे शेयर होल्डर्स होते हैं, तो वहाँ सारे शेयर होल्डर्स पूंजी इकट्ठा करते हैं तो उनके पास एक बड़ी पूंजी बन जाती है। लेकिन इसका फ़ायदा आपको proprietorship में नहीं मिलता है। proprietorship में केवल आपके पास जो पूंजी है और आप जो इकट्ठा कर सकते हैं अपनी रेपुटेशन के दम पे, वही पूंजी है, उसी पूंजी से आप बिजनेस कर सकते हैं। दूसरा जो एक सबसे बड़ा इसका सबसे बड़ा नुकसान है वो यह है कि इसमें आपकी जो लायबिलिटी होती है वह अनलिमिटेड होती है, असीमित होती है। अब इसको मैं ऐसे समझाता हूँ आपको कि लायबिलिटी, मैं एक पहले कंपनीज का उदाहरण देता हूँ, उससे आपको फिर समझने में ज़्यादा आसानी हो जाएगी। मान लीजिए कि आपकी एक प्राइवेट लिमिटेड या पब्लिक लिमिटेड कंपनी है और आपने बैंक से एक करोड़ रुपए का कर्जा लिया और वो व्यापार आपका चला नहीं और अब आप इस स्थिति में नहीं हैं कि आपकी कंपनी वो कर्जा बैंक को वापस कर पाए। तो बैंक का कर्जा अगर आप वापस नहीं करेंगे तो बैंक तो रिकवरी की प्रोसीडिंग्स इनिशिएट करेगा।
और इनिशिएट करेगा तो बैंक क्या करेगा कि कंपनी के खिलाफ में जो न्यायालय है, कोर्ट है या फिर डेप्ट रिकवरी ट्रिब्यूनल वगैरह है, उन सब चीज़ों में जा करके और बैंक अपना पैसा रिकवर करने की कोशिश करेगा। वहाँ पे जो शेयर होल्डर्स हैं कंपनी के, जो मालिक हैं, उनकी लायबिलिटी लिमिटेड है। मतलब कि अगर मान के चलिए कि मैं किसी कंपनी का शेयर होल्डर हूँ और मैंने उसमें कहा कि ठीक है, अगर एक लाख रुपए की कुल पूंजी है और मैं पचास परसेंट का हिस्सेदार हूँ उस कंपनी में, तो एक लाख रुपए की पूंजी में मेरी जो लायबिलिटी है वो पचास हज़ार रुपये तक की है। तो पचास हज़ार रुपये या तो मैंने पहले ही दे दिए होंगे, अगर मैंने पचास हज़ार में से कुछ पैसा नहीं दिया है तो मेरी जो मैक्सिमम लायबिलिटी फिक्स होगी न्यायालय के माध्यम से या किसी भी तरीके से, वह केवल और केवल पचास हज़ार रुपये तक की रहेगी। इसका मतलब ये है कि बैंक मेरी जो पर्सनल प्रॉपर्टीज़ हैं, मेरे जो पर्सनल सेविंग्स हैं, मेरे पास घर है या फिर और भी जो मेरी प्रॉपर्टीज़ हैं, उन प्रॉपर्टीज़ को बैंक अटैच नहीं कर सकता। उन प्रॉपर्टीज़ पे या पर्सनल जो प्रॉपर्टीज़ हैं, असेट्स है, उस पे बैंक कब्जा नहीं कर सकता अपना लोन वसूलने के लिए, जो उसने कंपनी को दिया था, मुझे नहीं दिया था। क्योंकि यहाँ पे कंपनी अलग है और मैं उसका शेयर होल्डर तो हूँ, मैं डायरेक्टर तो हूँ, लेकिन हम दोनों अलग अलग एंटिटी हैं कानून की नज़रों में। तो बैंक कंपनी के पास अगर कोई प्रॉपर्टी है उससे तो अपना जो कर्ज वसूल ले, लेकिन मेरी जो अपनी पर्सनल प्रॉपर्टीज है उसको बैंक टच नहीं कर सकता। हाँ, इसमें कुछ चेक्स एंड बैलेंसेज हैं कि मैंने कोई फ्रॉड नहीं कर लिया हो, कंपनी की प्रॉपर्टीज़ को फ्रॉड तरीके से मैंने अपने नाम से नहीं कर लिया हो, या बैंक का पैसा मैं कंपनी के बिजनेस में लगाने के बदले में मैंने अपने काम के लिए खर्च नहीं कर लिया हो, या उसकी कुछ हेराफेरी नहीं कर ली हो, इस तरह की अगर कोई बात है तब तो यह जो सुविधा मुझे उपलब्ध है कि मेरी प्रॉपर्टी तक बैंक नहीं जा सकता, उस तरह की सुविधा मुझे नहीं मिल पाएगी। लेकिन अगर बिजनेस का लॉस है और वो जेन्युइन लॉस है तो मैं अपनी जो मेरी खुद की प्रॉपर्टीज है वह सुरक्षित है और मुझे कोई चिंता की बात नहीं, भाई कंपनी के पास पैसा होगा तो बैंक वसूल लेगा, नहीं होगा तो नहीं वसूलेगा। एक तो पहला चीज़। प्रॉपराइटरशिप में आपको यह सुविधा नहीं मिलती है, आपकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है। मतलब कि अगर मान के चलिए कि आपकी एक प्रॉपराइटरशिप की फर्म है, आपने बैंक से एक करोड़ रुपए का लोन लिया और वो बिजनेस आपका बंद हो गया, अब वो बिजनेस इस स्थिति में नहीं है कि उससे बैंक का कर्जा चुकाया जा सके, तो चूंकि यहाँ पे आपकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है तो बैंक क्या कर सकता है कि आपकी जो पर्सनल प्रॉपर्टीज हैं उन प्रॉपर्टीज़ को बैंक सीज कर सकता है, अटैच कर सकता है, उनको बेच करके अपना कर्ज वसूल सकता है। तो सबसे बड़ा नुकसान तो इसका ये है। दूसरा एक और उदाहरण मैं दूंगा कि हम जब आप व्यापार करते हैं तो व्यापार में आप कई सारे ट्रांजैक्शंस में इंटर होते हैं। मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको और दे देता हूं जिससे कि आप लोगों को समझने में आसानी होगी कि मान लीजिए कि आपका कुछ एक व्यापार है, उस पर आपने ना पचास लैपटॉप खरीदना है आपने उस व्यापार में अपने एम्प्लॉयज़ के लिए, अब आपने वो 50 लैपटॉप खरीद लिया और चूंकि आप रेगुलर बेसिस पे काम करते हैं तो जाहिर सी बात है कि सारा का सारा पैसा आपने जो सप्लायर है जिसने आपको लैपटॉप सप्लाई किया है उसको आपने सारा का सारा पैसा कैश में नहीं दिया, मतलब पेमेंट आपने तुरंत उसको नहीं किया, आपने उससे क्रेडिट ले लिया कि भैया ऐसा है कि 50 लैपटॉप के तुम्हारे अगर 5 लाख रुपए बनते हैं तो मैं 5 लाख रुपए में 1 लाख रुपए तुम अभी मेरे से ले लो, 1 लाख रुपए अगले महीने लेना, एक, एक लाख रुपए अगले महीने लेना है, मतलब पूरा पैसा मैं तुम्हें 2 या 3 महीने में दे दूंगा। अब चूंकि आपका बिजनेस स्टेबल है, आप पहले से उसके साथ काम करते रहे हैं, तो जो सप्लायर है उसने क्या किया कि आपको 2 महीने का 3 महीने का एक क्रेडिट दे दिया कि ठीक है कोई बात नहीं, आप ना 5 लाख रुपए का लैपटॉप मैं आपको सप्लाई कर देता हूँ, आप ले लो। आपने ले लिया, 1 महीने के बाद आप उसकी पेमेंट नहीं कर पाए, तो सप्लायर था, आपको पेमेंट करनी थी, आपने लैपटॉप तो ले लिया, लैपटॉप तो पुराना भी हो गया, लेकिन अब आपका व्यापार उस स्थिति में नहीं है कि आप उसकी पेमेंट कर पाएंगे। तो जो सप्लायर है वो क्या करेगा, पहले तो आपसे प्यार मोहब्बत से बात करेगा, हाथ पाँव जोड़ेगा, कहेगा कि भाई साहब दे दो, लेकिन अगर आप नहीं दे पाते हैं तो जब सप्लायर के पास कोई उपाय नहीं बचेगा तब वो कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएगा अपना ड्यूज रिकवर करने के लिए, मतलब उसके जो पैसे बाकी हैं आपके व्यापार के ऊपर उसको रिकवर करने के लिए वो कोर्ट में जाएगा, रिकवरी सूट फाइल करेगा, मनी सूट फाइल करेगा। यहाँ पे अगर आपकी एक कंपनी होती तो सेम वही जो तरीक, जो प्रिंसिपल जो बैंक लोन के समय में अप्लाई हुआ था उसी तरह का प्रिंसिपल यहाँ भी अप्लाई होता। और अगर कंपनी के पास पैसे हैं तो सप्लायर उन पैसों से वसूल कर पाता, अगर कंपनी के पास पैसे नहीं हैं तो वसूल नहीं कर पाता। मतलब आपकी पर्सनल जो प्रॉपर्टीज हैं, पर्सनल जो असेट है वो आपका हमेशा सेफ रहता कि अगर आपका व्यापार नहीं भी चला, बिजनेस डूब भी गया, तो भी कम से कम आपके पास इतने पैसे हैं कि या इतनी असेट्स हैं कि आपके पर्सनल कम से कम आपको उस पर समस्या नहीं आनी है, और वह तो आप मिनिमम बचा करके ले ही जाएंगे ताकि आप दोबारा ज़िंदगी की शुरुआत कर सकें। लेकिन proprietorship के केस में यहाँ आपको यह प्रोटेक्शन नहीं मिल पाएगी और सप्लायर क्या करेगा कि आपको उस एक्ट के लिए, चूंकि आपने पैसा उसका दिया नहीं है, तो पर्सनली लायबल ठहराएगा और कोर्ट के माध्यम से वो पर्सनली आपसे पैसा वसूल लेगा। और उसको वसूलने में आपके अगर घर बिक जाता है तो कोई बात नहीं, आपकी गाड़ियां बिक जाती हैं तो कोई बात नहीं, आपके बैंक की सेविंग चली जाती है तो कोई बात नहीं। मतलब proprietorship में अगर आपके ऊपर कोई लायबिलिटी है तो लायबिलिटी अनलिमिटेड है और सीमित है और आप उससे भाग नहीं सकते, आपको देना देना है। कंपनीज के केस में, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के केस में आपको यह सुविधा मिलती है कि कंपनी के पास अगर कुछ प्रॉपर्टी है तो उसी से वसूल होंगे पैसे। कंपनी के पास अगर पैसे हैं तो सप्लायर्स उसके या जो लोग कंपनी के साथ अपना रेगुलर ट्रांजैक्शन करते हैं वो लोग कंपनी के पैसों से वसूल कर पाएंगे, डायरेक्टर्स और शेयर होल्डर्स से पर्सनली वो पैसा नहीं वसूल कर पाएंगे।
तो Sole Proprietorship का सबसे बड़ा जो डिसएडवांटेज है वो यही एक डिसएडवांटेज है Sole Proprietorship में बिजनेस करने का, कि आपकी जो लायबिलिटीज होती हैं वो अनलिमिटेड होती है, उसकी कोई सीमा नहीं है और आपका सब कुछ जा सकता है इस Sole Proprietorship के बिजनेस में। मतलब आपका घर जा सकता है, आपकी गाड़ी जा सकती है, आपके बैंक की सेविंग जा सकती है, आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी जा सकती है, आपकी एफडी जा सकती है, आपके घर का फर्नीचर तक जा सकता है, सब कुछ जा सकता है, आपके कपड़े तक जा सकते हैं, सब कुछ जा सकता है। लेकिन कंपनी में आपको यह प्रोटेक्शन मिलती है तो कंपनी के केस में आप सुरक्षित हैं। तो यह इसका सबसे बड़ा नुकसान Sole Proprietorship में बिजनेस करने का यही है। तीसरा जो सबसे बड़ा नुकसान इसका, आप मतलब उतना बड़ा नहीं लेकिन एक नुकसान इसमें भी है कि आप इसको कह सकते हैं कि Sole Proprietorship में आप अकेले अपने व्यापार को संभालने के लिए जिम्मेवार होते हैं और दूसरा कोई भी आदमी ये जिम्मेदारी ना तो आप शेयर करते हैं ना तो कोई लेता है। तो इसका मतलब ये है कि जब तक आप हैं तब तक आपका यह व्यापार है। अगर भगवान न करे कि ऐसी कोई स्थिति आ जाए जिसमें कि आप अपने व्यापार में पहले की तरह जो समय आप देते थे उतना समय अगर आप नहीं दे पाते हैं, आपकी हो सकता है कि मतलब कुछ पर्सनल प्रॉब्लम्स हो, डिसेबिलिटीज़ वगैरह हो गई हो या कोई और बात हो, किसी भी कारण से अगर आप अपने व्यापार में पहले की तरह अगर समय नहीं दे पाते हैं तो मतलब उस व्यापार के लिए सब कुछ तो आप ही करते थे, तो आपका व्यापार उससे बहुत ज़्यादा इम्पैक्टेड होगा और कई बार वो व्यापार आपका बंद भी हो जाएगा, क्योंकि उस व्यापार के बारे में आपके अलावा किसी और को जानकारी नहीं थी और आप अकेले आदमी थे, ना तो आपका कोई पार्टनर था, ना तो आपका कोई सेपरेट मैनेजमेंट था, कुछ भी नहीं था। तो इसलिए एक, एक ये भी नुकसान है कि Sole Proprietorship के जो बिजनेसेस होते हैं वो जनरली देखा गया है कि छोटे बिजनेसेस होते हैं और जो उसके मालिक होते हैं उन्हीं तक वो बिजनेस चलता है। जैसे मालिक की किसी कारण से असमर्थता हो जाती है बिजनेस को करने में, वैसे ही वो व्यापार भी बंद हो जाता है। जबकि प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज या एल एल पीज वगैरह या पार्टनरशिप फर्म्स में इस तरह की समस्याएँ नहीं आती हैं। कोई न कोई आदमी ऐसा होता है जो कि मालिक के अलावा भी व्यापार को संभालने में सक्षम होता है और वह आदमी मालिक की असमर्थता की वजह से या असमर्थ होने के बाद भी व्यापार को संभाल लेता है। तो ये Sole Proprietorship के तीन चार जो disadvantages हैं वो ये है। अब अगला जो इस वीडियो में वो है कि Sole Proprietorship को रजिस्टर कैसे करते हैं। देखिए, इस देश में कोई ऐसा कानून नहीं है जिस कानून के तहत Sole Proprietorship का रजिस्ट्रेशन किया जाता हो। Sole Proprietorship का कोई रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, कहीं कोई कुछ ऐसा है ही नहीं जिससे कि उसका रजिस्ट्रेशन किया जा सके, क्योंकि Sole Proprietorship और इंडिविजुअल्स को एक ही व्यक्ति माना गया है।
अब सवाल उठता है कि अगर रजिस्ट्रेशन नहीं किया जाएगा फिर शुरुआत कैसे होगी। आपको केवल अपने व्यापार का एक नाम सोचना है। जैसे अगर मेरा नाम प्रशांत कुमार है तो मैंने अपने लिए अगर नाम सोच लिया कि प्रशांत कुमार एंड कंपनी के नाम से या प्रशांत कुमार एंटरप्राइजेज या प्रशांत कुमार एंड एसोसिएट्स के नाम से मुझे एक व्यापार स्टार्ट करना है, तो मुझे केवल एक नाम सोचना है और उस नाम से मुझे एक बैंक खाता खुलवा लेना है। अब सवाल उठता है कि बैंक खाता खुलवाने के लिए बैंक कुछ कागज़ मांगेंगे? जी हाँ, बिल्कुल मांगेंगे। बैंक आपसे मांगेंगे आपका पैन कार्ड। अगर आपके पास पहले से पैन कार्ड है तो आपको नया पैन कार्ड लेने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो इंडिविजुअल जो मालिक है उनका पैन कार्ड काफ़ी है। अब आपसे बैंक कुछ कागज़ों की मांग करेंगे, बोलेंगे कि आप जीएसटी का रजिस्ट्रेशन लेकर के आ जाओ, एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन ले आओ या शॉप्स एंड एस्टेब्लिशमेंट का ले आओ। तो उसमें आप एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं और अगर आपके राज्य में शॉप्स एंड एस्टेब्लिशमेंट का कानून लागू है तो आप शॉप्स एंड एस्टेब्लिशमेंट का भी रजिस्ट्रेशन ले सकते हैं। जनरली जो मैक्सिमम बैंक्स हैं वो आपके पैन कार्ड और एमएसएमई के रजिस्ट्रेशन या फिर शॉप्स एंड एस्टेब्लिशमेंट के रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के बेसिस पे आपकी प्रॉपराइटरशिप फर्म का बैंक खाता खोल देंगे। लेकिन कई सारे बैंक्स आपसे जीएसटी सर्टिफिकेट की मांग करेंगे, लेकिन वह अज्ञानता की वजह से या फिर वो रटे रटाए फार्मूले की वजह से उस तरह की मांग करते हैं। आपको अपना समय उनको समझाने में व्यर्थ नहीं करना है। आप पैन कार्ड और एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन दे दीजिए या शॉप्स एंड एस्टेब्लिशमेंट का रजिस्ट्रेशन दे दीजिए और उससे आपका बैंक खोल खाता खुलवा लीजिए। अगर बैंक जीएसटी रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के लिए इंसिस्ट करता है, उस केस में मेरी यह सलाह होगी कि अगर आपको ऐसा लगता है कि अगले एक साल में आपके बिजनेस का जो टर्नओवर है वो 20 लाख रुपए और ट्रेडिंग वगैरह की एक्टिविटीज़ में अगर 40 लाख रुपए तक पहुंच जाएगा, तब आप जीएसटी का रजिस्ट्रेशन लेकर के बैंक को उसके रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की कॉपी आप उपलब्ध करा दीजिए ताकि आपका बैंक खाता खुल जाए। अगर आपको लगता है कि नहीं, मुझे 20 लाख या 40 लाख रुपए तक के टर्नओवर तक पहुंचने में टाइम लगना है, तो मैं अननेसेसरीली अपने आप को जीएसटी में रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं है मुझे, तो उस केस में आप बैंक को या तो बात कीजिए, मना कर दीजिए कि मैं जीएसटी नहीं दूंगा, मेरे पास यही तीन कागज़ हैं, इसके बेसिस पे आप खाता खोल दो। बैंक अगर नहीं मानता है तो आप दूसरा कोई बैंक देख लीजिए, उस बैंक के कर्मचारी से बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो इन तीन चीज़ों से, मतलब पैन कार्ड, एमएसएमई का सर्टिफिकेट, शॉप्स एंड एस्टेब्लिशमेंट का सर्टिफिकेट, और अगर आप जीएसटी का रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं तो जीएसटी के रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट के बेसिस पे आपका बैंक खाता खुल जाएगा। बैंक खाता खुल गया मतलब आपका बिजनेस रजिस्टर हो गया, उसके बाद आप अपना व्यापार शुरू कर दीजिए।
अंत में एक और बात जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि इनकम टैक्स रेट्स प्रॉपराइटरशिप में किस हिसाब से लागू होते हैं। देखिए, प्रॉपराइटरशिप में सबसे बड़ी जो लोगों के बीच में एक गलत गलत फहमी है या भ्रांति फैली हुई है कि लोग जो नया व्यापार करने जाते हैं उनको यह जानकारी होती है या उनको यह गलत फहमी होती है कि जो टर्नओवर होगा उस टर्नओवर पे इनकम टैक्स देना पड़ेगा, जबकि ऐसा नहीं है। इनकम टैक्स आपको टर्नओवर पे नहीं देना है, टर्नओवर पे आपको जीएसटी देना है, वो भी एक लिमिट के बाद। इनकम टैक्स आपको शुद्ध लाभ पे देना है। उदाहरण के लिए, अगर आपके व्यापार में पिछले साल आपने 50 लाख रुपए का टर्नओवर किया, मतलब 50 लाख रुपए की आपने सर्विसेज प्रोवाइड की या 50 लाख रुपए का आपने माल बेचा, तो 50 लाख रुपए आपने कमाए। अब उस 50 लाख रुपए को कमाने के लिए आपने कुछ पैसे खर्च भी किए होंगे। जैसे अगर आप माल बेचते हैं तो आपने माल मंगाया भी होगा, कहीं से ख़रीदा होगा। अगर आप सर्विस देते हैं तो भी आपका कुछ ना कुछ खर्चा होगा। तो माल मंगाने का खर्चा हो गया, आपके पास कोई ऑफिस होगा या कोई दुकान होगी उसका किराया होगा, अगर आपने बैंक से कोई लोन लिया हुआ है बिजनेस से रिलेटेड तो उसका ब्याज वगैरह होगा, अगर आपके पास कुछ एम्प्लॉयज़ वगैरह हैं उनकी सैलरीज होंगी और भी कुछ Benefits होंगे, दुकान का और खर्चा होगा, चाय कॉफ़ी ऑफिस वगैरह का ये सब खर्चे। तो ये सारे खर्चे मान लीजिए कि आपने 50 लाख रुपए की कमाई की और 40 लाख रुपए आपने खर्च कर दिए उस कमाई को करने में, तो अब जो बैलेंस बचा पैसा, मतलब 50 लाख माइनस 40 लाख, तो 10 लाख रुपए का जो बैलेंस बचा है यह आपका शुद्ध मुनाफा है और आपको इनकम टैक्स इसी 10 लाख रुपए पे देना है, 50 लाख रुपए पे आपको इनकम टैक्स नहीं देना है। अच्छा, अब 10 लाख रुपए पे भी आपको इनकम टैक्स देने के लिए जो इनकम टैक्स के रेट्स जो इंडिविजुअल्स पे एप्लीकेबल होते हैं, मतलब महिलाओं के लिए अलग रेट होता है, 60 साल से ऊपर के जो व्यक्ति होते हैं उनके लिए अलग रेट होता है और बाकी जो लोग हैं उनके लिए अलग स्लैब होता है। तो उस जिस भी कैटेगरी में आप फॉल करते हैं, अगर आप सीनियर सिटीजन हैं, अगर आप महिला हैं या आप इन दोनों में से कोई भी नहीं है, आप एक सामान्य हैं, सामान्य कैटेगरी में आप आते हैं, तो उस पर जो रेट एप्लीकेबल होगा यही रेट आपके प्रॉपराइटरशिप फर्म वाले बिजनेस पे भी एप्लीकेबल होगा मुनाफे पे। इसमें जो इंडिविजुअल्स को जो छूट मिलती है टैक्स से, जिसमें है कि शुरुआती 2.5 लाख या 3 लाख रुपए तक पे आमदनी पे कोई टैक्स नहीं देना, मतलब अगर आपके प्रॉपराइटरशिप का अगर टोटल कुल मुनाफा जो छूट की सीमा है वहाँ तक है तब आपको कोई इनकम टैक्स नहीं देना। उसी तरीके से इंडिविजुअल्स को जो डिडक्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि जो लाइफ इंश्योरेंस कंपनीज वगैरह का प्रीमियम पे करने के लिए, प्रोविडेंट फंड वगैरह में पैसा जमा करने के लिए, पब्लिक प्रोविडेंट फंड में जमा करने के लिए जो छूट है, या फिर बच्चों की ट्यूशन फीस वगैरह के लिए जो छूट है, मतलब जो कुछ भी छूट अवेलेबल है एक इंडिविजुअल को, वो सारी छूट आपको प्रॉपराइटरशिप में भी मिलनी है, वो सारी छूट आपको मिलेंगी। तो इनकम टैक्स के लिए जो अलग से कोई प्रॉपराइटरशिप के लिए कोई रेट नहीं डिफाइन किया गया। अच्छा, अब बात उठती है कि इनकम टैक्स के रेट्स क्या होते हैं। तो इनकम टैक्स के रेट हर साल बदलते रहते हैं। भारत सरकार आम बजट के माध्यम से हर साल इनकम टैक्स के रेट्स में, छूट में जो सीमाएं होती हैं डिडक्शंस की, उनमें बदलाव करती रहती हैं। तो हर साल अलग अलग होता है। इसके लिए आप किसी चार्टर्ड अकाउंटेंट या कंपनी सेक्रेटरी या किसी टैक्स प्रोफेशनल की मदद ले सकते हैं, जो कि आपको इस तरह के रेटों को समझाने में, क्या लायबिलिटी बनेगी उसको समझाने में आपकी मदद करेंगे। इनकम टैक्स के बारे में यही इंडिविजुअल्स को जो अवेलेबल है वही सेम चीज़ आपको प्रॉपराइटरशिप पे भी अवेलेबल है। अब अंत में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो मेरी यह विनती है आपसे कि आप कृपया इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ और परिवार के साथ इसको सो अपने social media, Facebook, Twitter, LinkedIn वगैरह पे शेयर कीजिए, व्हाट्सएप ग्रुप्स में इसको शेयर कीजिए। आपके अगर कुछ सुझाव हैं या मुझसे कुछ ऐसा है जो कि छूट गया है, रह गया है, या आपकी कोई शिकायत है तो आप कृपया कमेंट के माध्यम से मुझे बताइए। और अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि इस तरह की जो नेक्स्ट वीडियोज आएंगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। अब आज के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, नमस्कार।